हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का चैनल पर। और आज की इस video में हम बात करने वाले हैं sahara refund portal पर जिन भी claim धारकों के deficiencies के message बताकर उनका claim को होल्ड पर या रिजेक्ट कर दिया गया था, उन सभी के लिए एक बड़ी जानकारी है। पुनः सबमिशन लॉगिन के लिए आपका पोर्टल पर लिंक आ चुकी है, लेकिन अभी एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन सबको यह है कि उनके deficiencies के सबके कोड आ गए हैं कि आपकी क्या कमियां हैं और आपको किन कमियों में क्या अपना एक्शन लेना है, क्या कार्रवाई आपको करनी है। तो आज की video में हम पूरी यही बात करेंगे कि आपके deficiencies क्या थी, आपकी कमियां क्या थी और आपको उन कमियों को कैसे सही करना है दोबारा पोर्टल पर, ताकि आप वो गलती दोबारा ना करें जो पहले हो गई थी या फिर जो पोर्टल की गलती से हुआ था वो भी गलती दोबारा ना हो। तो पूरी तरह से video को समझने के लिए अपने गलतियों को, त्रुटि जो संदेश हैं, कोड्स हैं और जो अपने अपेक्षित कार्रवाई एक्शन है उनको समझने के लिए आप video में बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है तो। तो सबसे पहले हम पुनः सबमिशन पोर्टल पर जाते हैं तो ऐसा इंटरफेस हमको खुल के मिल जाता है उसका, और उसमें हमको जो अपना लॉगिन करना है, दावा आवेदन संख्या जो आप साइड में देख रहे हैं, हमको पहले हमने claim किया था वो हमको मिला था, वो डाल के और कैप्चा डाल के वैलिडेट कर देना है। अभी फ़िलहाल जो सबमिशन पोर्टल है वो तीन चरण में खुला है। पहला चरण में दस हज़ार रुपये तक के claim हो रहे हैं, दूसरे चरण में जो है वो बीस हज़ार रुपये मतलब उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक के claim हो रहे हैं, जिसमें पच्चीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक के claim लिए जा रहे हैं। तीसरा चरण है जिसमें उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे से ज़्यादा रुपए के claim है, जिसमें लगभग ज़्यादातर लोग उसी में हैं, उसको अभी नहीं खोला गया है, उसके लिए अभी काम चालू है। सभी के जो सर्टिफिकेट्स हैं जो अपलोड नहीं किए गए थे सोसाइटी से या फिर जो भी ऐसे कारण थे, वो सारी चीज़ें जो है सोसाइटी से अपलोड की जा रही हैं, डिजिटलाइजेशन किया जा रहा है, जिसकी वजह से तीसरा चरण अभी तक नहीं खुला, जल्दी ही ये भी खुल जाएगा। तो पहले आप सभी को मैं ये बता दूं आज कि ये तीन चरण में खुलेगा और अभी तीसरा चरण नहीं खुला है। तो इसमें जो जो लोगों की कमियां हैं आप इसमें जाकर सीधे कमी कोड के विवरण में क्लिक करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और इसको मैं आज जो मुख्य कमियां हैं, जो ज़्यादातर लोगों की इसमें अगर आप देखेंगे तो मुख्य जो कमियां हैं उन कमियों के बारे में आज हम खासकर बात करेंगे। जैसे कई लोगों के हस्ताक्षर सिग्नेचर मैच नहीं कर रहे हैं, तो सिग्नेचर जिनके मैच नहीं कर रहे हैं वो क्या करें। कई लोगों को, अधिकतर लोगों को तो एक ही मैसेज आया है कि जमा कर सोसाइटी द्वारा फॉर्म अपलोड नहीं किया गया है खाता खोलने का और सदस्यता फॉर्म अपलोड नहीं किया गया है, तो ऐसी कई शिकायतें हैं। तो आइए हम सीधे video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब हम उस पीडीएफ को आप खोलेंगे तो इस तरह से आपको शो होगा, जिसमें ऊपर त्रुटि कोड, deficiencies के और त्रुटि संदेश और उसके बगल में अपेक्षित कार्रवाई, मतलब आपकी क्या कमी है, उस कमी का क्या कोड है और उसमें आपको क्या कार्रवाई करनी है पोर्टल पर, resubmission portal पर। दोबारा आपको उस पोर्टल पे आपके जो कमियां हैं उन कमियों को सही करने के लिए क्या कार्रवाई करनी है। तो video बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बड़े ध्यान से समझिएगा। खासकर बहुत सारे 70 से 80 परसेंट लोगों को एक ही तरह की कमी आई है, जिसमें डेफिशिएंसी जो है 9 नंबर से लेकर 13 नंबर तक वो है लगभग। मैं आगे चल के अभी बताऊंगा, जिसमें सोसाइटी द्वारा फॉर्म अपलोड नहीं किया गया है, सोसाइटी द्वारा फॉर्म को स्कैन नहीं किया गया है डिजिटल रूप से और अपलोड नहीं किया गया है। तो ज़्यादातर लोगों की तो वही कमियां हैं। तो पहला हम पढ़ते हैं डेफिशिएंसी कोड थ्री। तो डेफिशिएंसी कोड थ्री में अधूरा दावा फॉर्म, फोटो हस्ताक्षर अनुपलब्ध। अब इसमें क्या करना है, जिसके भी claim में स्टेटस, आपको claim स्टेटस कैसे चेक करना पता है, साइड में आप देखिए, साइड में claim स्टेटस चेक करते हैं। तो जिसके भी डेफिशिएंसी में ये वाला कमियां बता रहा है तो उसको अपना दोबारा से फ़ोटो को स्कैन करके अच्छे से साफ सुथरा पढ़ने लायक जो एक स्कैन कॉपी करके लगाना है। यदि उसका हस्ताक्षर में मामला क्या है, हस्ताक्षर में यदि उसका चेंज हो गया या बहुत पहले था तो बॉन्ड में या फिर उस टाइम पे उसने हस्ताक्षर दूसरा किया था और आपको अभी याद नहीं है कि हस्ताक्षर क्या था, हस्ताक्षर चेंज हो गया है, तो उसके लिए आप एफिडेविट लगाएंगे। एफिडेविट के लिए आप इसमें लास्ट में मैं बताऊंगा कि एफिडेविट कैसे लगाना है, कैसे भरना है और कैसे अपलोड करना है। नंबर चार डेफिशिएंसी पे आते हैं। नंबर चार डेफिशिएंसी है दावा फॉर्म पर किए गए हस्ताक्षर खाता खोलने के फॉर्म, सदस्यता फॉर्म पर हस्ताक्षर से मेल नहीं खा रहे हैं। इसमें भी सेम है, आपका हस्ताक्षर मेल नहीं खा रहा है, तो इसमें भी जो है आपको हस्ताक्षर अपने जो आपको अगर याद है तो सही से, अगर आपने गलत कर दिया है तो उसको सुधार लीजिए, अगर आपकी गलती है तो उसको सुधार कर फिर से आपको अपलोड कर देना, उसमें कोई आपकी दिक्कत नहीं है। लेकिन कई लोगों के साथ क्या दिक्कत है कि उनने जो हस्ताक्षर पहले किया था वो हस्ताक्षर उनका फिलहाल में नहीं है, तो ऐसे लोगों को एफिडेविट लगाना पड़ेगा। एफिडेविट के लिए इसमें आप जब जाएंगे तो आपको पोर्टल पर ही एफिडेविट का प्रारूप मिल जाएगा। आपको एक फ़ोटो आईडी लगेगी, क्या-क्या उस फ़ोटो आईडी में मान्य होगा वो साइड में देख रहे हैं आप। ये इसमें किसी एक पहचान पत्र के साथ, फ़ोटो पहचान पत्र के साथ आप पुनः सबमिशन पोर्टल पर आपको लॉगिन करना है और लॉगिन करके अपनी ये नोटरी और आपको पहचान पत्र अतिरिक्त फ़ोटो के साथ जो है स्कैन करके अपलोड करना है। तो इसमें आपका जो है नाम वाली समस्या हस्ताक्षर की सही हो जाएगी।
अब ये डेफिशिएंसी कोड पाँच पे आते हैं। जमाकर्ता ने अपनी जमा राशि का प्रमाण और दावे का प्रमाण प्रस्तुत नहीं किया है या अमान्य या अस्पष्ट प्रमाण है। अब इसमें जो है कि <clears throat> दवा जमाकर्ता जो है अपना मतलब स्कैन कॉपी जो है उनकी अच्छे से अपलोड नहीं हुई है, तो उनको जो है जो भी जमाकर्ताओं को ये डेफिशिएंसी आई है उन लोगों को अपना स्कैन करके अच्छे से साफ़ सुथरा एक और पासबुक अगर अपने उनके पास है तो वो पासबुक को अपडेट करवाकर पोर्टल पर पहला और लास्ट का पेज दोबारा अपलोड करना है उनको। अब डेफिशिएंसी इसके बाद जो है पचास हज़ार से ऊपर के कई ट्रांजैक्शन में अगर जिसके हैं, अगर दावा उन्होंने किया है तो उसमें अगर उन्होंने पैन कार्ड अगर जमाकर्ता ने नहीं लगाया है तो आपको पहले उसमें पैन कार्ड की एक कॉपी अपलोड कर देनी है दोबारा। हो सकता है आपने लगाया हो, उन लोगों को पढ़ने में नहीं आई हो, तो उनने आपको उसमें कुछ नहीं करना, आपको दोबारा से पैन कार्ड की एक फ़ोटो कॉपी उसमें स्कैन कॉपी अपलोड कर देनी है। इसके बाद जब हम आते हैं डेफिशिएंसी जो है हमारे पास डेफिशिएंसी नौ हो गई, डेफिशिएंसी हमारी दस हो गई, तो इन डेफिशिएंसी में आपको एक चीज़ कॉमन मिलेगी, सोसाइटी द्वारा सदस्यता फॉर्म अपलोड नहीं किया गया। ये एक कमी है जो बहुत ज़्यादा लोगों को आई है। इसी तरह से मिली जुली लगभग ये डेफिशिएंसी अगर हम 10 पे जाएं, डेफिशिएंसी 11 पे जाएं, सोसाइटी द्वारा सदस्यता फॉर्म की स्कैन प्रति अपलोड नहीं की गई है, कृपया सोसाइटी से संपर्क संपर्क करें, संबंधित सोसाइटी से। डेफिशिएंसी 12 में जाएं, दावेदार जमाकर्ता का विवरण सहारा सोसाइटी डेटाबेस में नहीं है। ये भी बहुत सारे लोगों को दिया गया है, सोसाइटी डेटाबेस में आपका रिकॉर्ड नहीं है, तो दावेदार सोसाइटी का जमाकर्ता नहीं है, तो ये भी कमी कई लोगों को डेफिशिएंसी के मैसेज में दिखाया गया है। डेफिशिएंसी जो तेरह है कि जमाकर्ता द्वारा प्रदान किया गया विवरण सोसाइटी डेटाबेस सोसाइटी द्वारा प्रदान किया गया रिकॉर्ड सदस्यता खाता संख्या से मेल नहीं खाता है। तो अगर हम उस नौ नंबर डेफिशिएंसी से तेरह तक आएँ तो इसका एक ही उपाय है, आप अभी जो है सहारा सोसाइटी अपना जो पूरा डिजिटलाइजेशन कर रही है, वो अपने सारे जो सदस्यता फॉर्म हैं, जो सारे खाता खोलने के फॉर्म हैं, वो सारी चीज़ों को स्कैन करके डिजिटल कर रही है और पोर्टल पर अपलोड कर रही है। सोसाइटी द्वारा ये किया जा रहा। अब सोसाइटी ने जिनका जिनका अपलोड कर दिया है तो उनका लॉगिन भी हो जाएगा और अपलोड आप जब ओके करेंगे तो आपका ग्रीन आ जाएगा सिग्नल। यदि आपका सोसाइटी द्वारा अभी तक अपलोड नहीं किया गया है तो आप सबमिशन पोर्टल पर अभी दोबारा लॉगिन करके नहीं भर पाएंगे जब तक सोसाइटी द्वारा अपलोड नहीं किया गया। तो इस संबंध में सोसाइटी द्वारा अपलोड किया जा रहा है, इस काम को किया जा रहा है। पोर्टल भी जिन लोगों का अभी अपलोड नहीं हुआ है मांग के उन लोगों का अपलोड करवा रहा है। इसमें आपको एक काम और करना है, आपको खुद भी सहारा के सोसाइटी के कस्टमर केयर में आप फ़ोन कर सकते हैं, आप उनको कह सकते हैं।
तो वो भी आपको एक सलाह सलाह देंगे कि आपको वहाँ पे मेल करना है। तो आपको मैं सोसाइटी का ये मेल आईडी दे दे रहा हूँ, आपको अपने दावे के साथ एक कॉपी उनको मेल कर देना है ताकि भाई आप हमारा संबंधित सोसाइटी का जो सदस्यता फॉर्म है वो जल्द से जल्द पोर्टल पर अपलोड कर दीजिए ताकि हमारा जो है दावा जल्दी से जल्दी हम भर के उसको क्लेम कर सकें। तो आप इसमें सोसाइटी द्वारा खुद ही अपलोड किया जा रहा है, पोर्टल भी अपलोड करवा रहा है। यदि फिर भी इन केस आपका नहीं होता है तो आप इसमें एक मेल बड़े आसानी से, मैं मेल आईडी आपको दे रहा हूँ, कस्टमर केयर का नंबर भी है इसमें, ऑफिशियली पोर्टल पर भी है, आप इस पर भी फ़ोन कर सकते हैं। तो ये डेफिशिएंसी 9 से लेके 11, 10, 11, 12 और 13, इन तीनों चारों डेफिशिएंसी में एक ही तरह का कारण है मिला जुला कर कि सदस्यता फॉर्म नहीं अपलोड है और खाता खोलने का फॉर्म अपलोड नहीं है। तो ये सारी कमी जो है ये सहारा सोसाइटी सदस्यता फॉर्म को स्कैन करके रिकॉर्ड डिजिटल कर रही है। पहले गलती क्या हुई है, सहारा ने ये सारे फॉर्म पोर्टल पर अपलोड नहीं किए थे, जिसके वजह से हम लोगों के claim फंस गए थे और हम लोगों को मैसेज मिल गया था कि हम लोगों का जो है claim में डेफिशिएंसी है, कमी है। जबकि ये कमी हमारी तरफ से नहीं थी, ये कमी सोसाइटी की तरफ से थी, सहारा सोसाइटी की तरफ से थी। तो इस कमी को भी सुधार लिया गया इस resubmission portal में। और इस resubmission portal में अभी जो काम अपलोड का ही चल रहा है, जिस वजह से वो तीसरा फेज जो अभी चालू नहीं हुआ है। तो हम सभी उम्मीद करते हैं कि सहारा सोसाइटी इस बार अपना पूरा फॉर्म को स्कैन कर ले, रिकॉर्ड डिजिटल कर ले, उसके बाद ही चालू करे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सबका कर ले ताकि दोबारा किसी को परेशान ना होना पड़े। तो आप ये समझ गए। डेफिशिएंसी 18 जो है, आधार के अनुसार पूरा नाम सोसाइटी द्वारा उपलब्ध कराए गए डेटाबेस रिकॉर्ड से मेल नहीं खा रहा। इसमें भी वही चीज़ है, आपका नाम जो है मैच नहीं कर रहा है, तो नाम जिनके मैच नहीं कर रहे हैं उनको फॉर्म जो है वो थोड़ा अलग तरीके से भरना है और उनको भी एफिडेविट लगाना है जिनके नाम मैच नहीं कर रहे हैं। तो नाम मैच नहीं करने पे एफिडेविट इसी में लास्ट में लगा हुआ है, वो कैसे आपको करना है वो मैं आपको बता दूंगा। डेफिशिएंसी जो इसी में सत्रह है, सत्रह भी सेम थी। तो नोटरी पे जो प्रमाणित शपथ पत्र जिसको बोलते हैं हिंदी में, तो वो resubmission portal पर आपको दोबारा अपलोड करना पड़ेगा उसके साथ, ताकि आपका claim संसाधित किया जा सके। और उसको डेफिशिएंसी नंबर सत्रह जो है उसमें भी आपको यही करना है, और डेफिशिएंसी नंबर अठारह इसमें भी आपको यही करना है। कई जैसे अब इसमें केस क्या है, कुछ महिलाएं हैं जिनकी शादी हो गई है, तो ऐसे
तो शादी के बाद पति का सरनेम यूज हो जाता है, जिस वजह से नाम बदल जाता है, यही दिक्कत।
सरनेम लगा लेते हैं, तो ऐसे में भी उनका भी नाम जो है चेंज हो गया है। तो आधार कार्ड में उनका नाम अलग है या फिर उनके जो उनने जो दावा किया है पेश उसमें नाम अलग है, उसके लिए भी उनको जो है नोटरी द्वारा प्रमाणित शपथ पत्र और फोटो एक पहचान पत्र अपलोड करना पड़ेगा पोर्टल पर। और जो नोटरी का जो वो है वो आपको resubmission portal पर ही उसका पीडीएफ मिल जाएगा, मैं लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि आप इस बार दोबारा, अभी तो बहुत सारे लोगों का खुल नहीं रहा होगा क्योंकि अभी तीसरा वाला फेज़ चालू नहीं हुआ है, तो जो पहला और दूसरा फेज़ जिनका है दस हज़ार रुपये का claim है या फिर उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे से कम का claim है, तो वो लोग अभी उसको अपने कमियों को जो है अच्छे से पहले समझ लें, पूरी तरह से समझ लें, उसके बाद उस पर एक्शन लें, उस पर जो कार्रवाई करनी है उसको जाके खोलें। मैं बहुत जल्द ही एक video और बनाऊंगा डिटेल, जिसमें हम लॉगिन करके कौन सी कमी के लिए स्पेशली कैसे लॉगिन करके कहाँ से वो आ, हमारा कमी सही किया जाएगा उस पर पूरा डिटेल्ड बनाऊंगा। पहले आप सभी जो है अपनी कमियों को अच्छे से समझ लें कि किसके में क्या कमी है और उस कमी के लिए उसको क्या एक्शन लेना है, ताकि इस बार जो है आप सभी का claim अच्छे से संसाधित हो जाए, क्लियर हो जाए और आप सभी को अपना claim मिल सके।